चेक करते रहिएगा, ग्यारह डॉलर क्रॉस करेगा तो अच्छा खासा आप लोगों को। सो हेलो गाइस, आज हम लोग बात करेंगे ऐसे एक कॉइन के बारे में जिसका ऑल टाइम हाई forty dollar से भी ऊपर है, लगभग फोर्टी फाइव डॉलर, जो आने वाले टाइम में ह्यूज प्रॉफिट आप लोगों को फिर से जनरेट करके दे सकता है। जैसे आप लोग कुछ दिन पहले साइबर कॉइन में पंप देखने को मिला, कल एन एम आर कॉइन में पंप देखने को मिला, वैसे ही सेम आने वाले टाइम में पंप कर सकता है, लेकिन थोड़ा बहुत पंप करके रखा है, फिर भी ज़्यादा पंप नहीं हुआ है। लेकिन आने वाले टाइम में आप लोगों को इधर से फाइव एक्स प्रॉफिट जनरेट करके दे सकता है। तो अभी से उस कॉइन को बाई कर लीजिए फाइव एक्स या उससे भी ज़्यादा। इस बार अगर ऑल टाइम हाई लगा तो आप लोगों को सिक्स एक्स के करीब इसका प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो कौन सा क्या कॉइन है मैं वीडियो में डिस्कस करूंगा, उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और बिना स्किप करते हुए लास्ट तक वीडियो को देखिए, तब भी आप लोगों को फुल इन्फॉर्मेशन मिलेगा। और गाइस देखिए, मैं क्लास स्टार्ट कर किया हूँ, जो क्लास देखिए बहुत लोग करना चाहता है, नहीं करना चाहता है, ऐसा है। तो बहुत ही कम अमाउंट में आप लोगों को मैं सिखा रहा हूँ। बहुत लोग हैं, बहुत फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड रुपए लेते हैं, मैं सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज़ ले रहा हूँ, तब भी आप लोग सोच रहे हैं बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे क्या ऐसे होगा, आप लोग अगर नहीं सीखोगे तो कुछ पैसा देंगे तो आप लोग तब भी सीखने का मन करेगा। तो बहुत लोग सीखना चाह रहे हैं, लेकिन मैक्सिमम लोग टाइम नहीं निकाल पा रहा है, किसी का क्लास है या दूसरा काम है, तो क्ला और टाइम का डिफरेंस हो जा रहा है, इस वजह से अटेंड नहीं कर पा रहे। लेकिन आप लोग एक टाइम को फिक्स कीजिए, सैटरडे संडे के टाइम में ले रहा हूँ, तो आप लोग अगर करना है तो ज्वाइन कर लीजिए, रजिस्ट्रेशन अभी भी ओपन है। तो अभी देखिए मैं आ जाता हूँ बाइनेंस में। बाइनेंस पे देखिए अभी जो कॉइन का नाम है मैं पहले ही दिखा देता हूँ, unfi U N F I nine point two dollar चला है और ऑल टाइम अभी हाई गया था दस डॉलर, तो ट्वेंटी परसेंट अभी पंप करके रखा है। तो ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा अभी पंप करेगा क्यों मैं दिखा रहा हूँ। देखिए यूनिफाई का रैंक कितना है आप लोग देख लीजिए, थ्री थर्टी फोर, प्राइस वही सेम चल रहा है, नाइनटीन परसेंट ऊपर में है। और मार्केट कैप ट्वेंटी परसेंट ऊपर में है, फिफ्टी टू मिलियन, वॉल्यूम भी फिफ्टी टू परसेंट ऊपर में है, एट्टी वन मिलियन। सर्कुलेटिंग सप्लाई बहुत कम है, देखिए फाइव पॉइंट सेवन मिलियन। देखिए ऐसे कारण के चलते हुए ऐसे कॉइन जो है पंप करता है, जिस कॉइन का circulating supply total supply million में रहता है, वैसे कॉइन आप लोग ढूंढिए, इन्वेस्ट कीजिए, आप लोगों को प्रॉफिट मिलेगा तुरंत। टोटल सप्लाई देखिए eight point nine million और मैक्स सप्लाई टेन मिलियन, ओके। और इसका हम लोग ऑल टाइम हाई देखेंगे, उसके बाद Twitter में न्यूज़ देखेंगे और ट्रेडिंग व्यू से आप लोगों को बताएंगे क्या क्या करना है नहीं करना है, कितना प्राइस जा सकता है, ठीक है। कहाँ कहाँ मिलता है मैं वो भी दिखाऊंगा। उससे पहले हम लोग थोड़ा बहुत इसका ऑल टाइम हाई देखिए। ऑल टाइम हाई गया था forty three point nine one dollar, जो गया था तीन साल पहले, लो लगा था एक साल पहले वन पॉइंट थ्री पर, जहाँ से अभी आ, मतलब टेन एक्स के करीब पंप करके रखा है, टेन एक्स नहीं एट एक्स के करीब। और देखिए बाइनेंस पे मिलता है, उसके बाद कॉइन बेस, कू कॉइन, क्रैकेन, अच्छा अच्छा एक्सचेंज में आप लोग हुबी, GAte.io में भी मिल जाएगा। तो मैं सजेस्ट करूँगा आप लोग GAte.io ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, मेरे लिंक से रजिस्टर करेंगे उन लोगों को फिफ्टी थाउजेंड डॉलर तक एयर ड्रॉप के प्राइस मिल सकता है। और डेली पाँच हज़ार से हज़ार रुपीज़ आप लोग लॉन्च पैड टोकन अर्न कर सकते हैं। मैं कैसे क्या के करता हूँ वो आप लोगों को चैनल पे वीडियो मिल जाएगा, ठीक है।
अभी देखिए Twitter में न्यूज़ देख रहे हैं थर्टी सिक्स के फॉलोअर्स है। आ, कुछ न्यूज़ अभी रिसेंट नहीं है। Unify governments updates are live, check it out, June thirteen को आया था। तो जून के बाद अभी कुछ न्यूज़ नहीं है। इसका मेन रीज़न मैं वही बता रहा था कि जो आप लोग देख सकते हैं सप्लाई कम है और आजकल अच्छा अच्छा कॉइन पंप कर रहा है और आप लोगों को ढूंढना पड़ेगा कौन सा कॉइन और वॉल्यूम भी है, ऐसे चलते कारण में कॉइन में पंप आ रहा है। तो हम लोग ट्रेडिंग भी ओपन कर लेते हैं। तब तक वीडियो को लाइक शेयर फिर से कर दीजिए जो लोग नहीं किया है, और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा इस, क्योंकि इतना अच्छा अच्छा वीडियो मैं ही सबसे पहले यूट्यूब में लेके आता हूँ। तो देखिए अभी हम लोग सर्च करेंगे UNFI, ठीक है। तो यूनिफाई का देखिए बाइनेंस टेथर परपेचुअल कॉन्ट्रैक्ट है, हम लोग ओपन करेंगे स्पॉट वाला, ठीक है। तो स्पॉट वाला देखिए वन मिनट का ओपन करके रखे, हम लोग अभी वन वीक का ओपन करेंगे। वन वीक में आप लोग को देखने को मिले, देखिए फोर्टी फोर लगाया था, इसमें फोर्टी वन लगाया था। तो इन दोनों रेंज एक बहुत ह्यूज टारगेट बन सकता है, ऑल टाइम हाई को क्रॉस करेगा। तो अभी देखिए वॉल्यूम भी है, प्राइस भी देखिए ऊपर के साइड बुलिश जा रहा है। तो आप लोगों को नेक्स्ट टारगेट बन सकता है, देखिए जो इसका एक अच्छा रजिस्टर है ग्यारह पॉइंट थ्री थ्री सिक्स के आसपास आप लोग देख सकते हैं। हमेशा इस रेंज में जाके आके आ जाता है ग्यारह पॉइंट समथिंग के आसपास, ग्यारह पॉइंट वन से लेकर ग्यारह पॉइंट टू के आसपास इसका एक अच्छा रजिस्टेंस है। तो आप लोग चेक करते रहिएगा, ग्यारह डॉलर क्रॉस करेगा तो अच्छा खासा आप लोगों को ऊपर के साइड भी जा सकते हैं, या उस टाइम आप लोग प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो सही है। तो मैं शॉर्ट टर्म के लिए आप लोगों को दिखाता हूँ वन डे, वन डे का चार्ट में आप लोगों को सही से, वन डे का तो सही से पता नहीं चलेगा आप लोगों को। तो मैं वन वीक का ही फिर से ओपन कर रहा हूँ, आप लोगों को देख के समझ में आ जाएगा। तो देखिए वन वीक का ये मैंने टारगेट, नेक्स्ट टारगेट बताया ग्यारह पॉइंट टू फोर टू हो सकता है, और इसके, इसके बाद एक छोटा मोटा टारगेट बन सकता है। तो देखिए अभी इसका और एक फिर से बन सकता है नीचे के साइड, तो एक क्रॉस कर लिया टेन पॉइंट ज़ीरो सिक्स किया था, और नेक्स्ट बन सकता है आप लोगों को टारगेट इस रेंज तक टेन पॉइंट एट से लेके टेन पॉइंट नाइन के बीच में एक टारगेट है। आप लोग देख लीजिए, मैं आप लोगों को अच्छे से दिखा रहा हूँ। और नेक्स्ट उसका बड़ा टारगेट बन सकता है, उसके बाद आप लोग देख लीजिए बड़ी टारगेट एक बताऊंगा मैं, उससे पहले ग्यारह पॉइंट एट नाइन वन भी एक अच्छा टारगेट बन सकता है, ठीक है। और उसके बाद फिर से ऊपर के साइड जाएगा तो आप लोगों को ये वाला टारगेट देखने को मिल सकता है, देखिए थर्टीन डॉलर तक जा सकता है। और उसके बाद लॉन्ग टर्म के लिए थर्टीन को क्रॉस करे फिफ्टीन, सिक्सटीन, ट्वेंटी ऐसे करके और भी प्राइस ऊपर जाएगा। तो आप लोग अगर बाई करना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया प्राइस में मिल रहा है आप लोगों को। आने वाले टाइम में मैंने दिखा इसका ऑल टाइम हाई कितना गया था forty four forty five dollar के आसपास। तो इधर से आप लोग फाइव एक्स अभी भी डाउन में है इसका ऑल टाइम हाई से, तो अभी से थोड़ा थोड़ा करके बाई कर लीजिए। लॉन्ग टर्म कॉइन है, लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए, क्योंकि इसका आप लोग होल्डिंग सप्लाई देख सकते हो बहुत ही कम है, तो इस वजह से पंप मार्केट में आ सकता है। और वॉल्यूम भी अच्छा है, रैंक भी अच्छा है और हर कोई एक्सचेंज में आप लोगों को मिल जाएगा। तो गाइस वीडियो इतना दूर ज़्यादा लॉन्ग नहीं कर रहे हैं, और जिन लोगों को क्लास अटेंड करना है, सीखना है, आप लोग अटेंड कर सकते हैं। या आप लोग चाहते तो मैं प्रीमियम ग्रुप ओपन कर सकता हूँ, जहाँ आप लोग फीस जमा करके पंप वाला कॉइन का नाम ले सकते हो, वो भी मैं स्टार्ट कर सकता हूँ। आप लोग अगर जो चाहते हो वो मैं करूँगा। आप लोग सीखना चाहते हो या पंप वाला कॉइन का नाम चाहते हो तो ये हो गया unfi coin का न्यूज़। तो बाई कर लीजिए जिसको बाई करना है। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।